हेलो दोस्तों, मैं हूं Rishabh Chatterjee और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Poco M2 Pro के बारे में। तो आज लॉन्च हो गया है Poco M2 Pro और जैसे हमारे हमने लास्ट दो वीडियो बनाए थे इस फोन के बारे में, ऑलमोस्ट सब कुछ एग्जैक्टली जो मैंने बोला था वैसे ही है। प्राइस भी जो भी मतलब लॉन्च के पहले बोला गया था वो ऑलमोस्ट सेम ही हो गया। मैंने बोला था आपको 464 देंगे तो क्या प्राइस होगा, ऑलमोस्ट सेम ही प्राइस हो गया है। तो अभी मेन क्वेश्चन जो आता है आपको लॉन्च के बाद वो है, अभी आपको Redmi Note 9 Pro खरीदना चाहिए या Poco M2 Pro, ठीक है। तो मेन चीज अभी अगर हम देखें एज अ होल क्या डिफरेंस मिलता है, क्योंकि अगर हम दूर से देखें ना, दूर से तो एकदम ऑलमोस्ट सेम ही फोन है, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है। जैसे हम देखेंगे, फॉर रेफरेंस मैं दिखा रहा हूँ, ये Redmi Note 9 Pro नहीं है, बट पीछे का आपका डिजाइन थोड़ा सा अलग है, मतलब मिलेगा Poco M2 Pro में, उसमें खाली मतलब वो फोर स्क्वायर थोड़ा सा अलग है डिजाइन, ठीक है। उसके बाद फास्ट चार्जिंग आपको 33 वाट का मिलेगा, वेरास हमको Note 9 Pro में 18 वाट का मिलता है। उसके बाद और क्या अलग मिलता है, वेरिएंट्स अलग थोड़ा है और कलर्स थोड़ा अलग है, बस यही मेन डिफरेंस है। बट अगर हम देखें ऑनलाइन ना, तो एक आपने भी मैंने भी बहुत सारे वीडियोस देखे Poco M2 Pro के बारे में, आपने भी गारंटी देख ही लिया होगा, क्योंकि मैं ऑलमोस्ट रात को बना रहा हूँ ये वीडियो और दोपहर तक अभी इस टाइम में बहुत सारे वीडियोस आ गए हैं। तो अगर आप खरीदने की सोच रहे हैं या आपका फ्रेंड खरीदने का सोच रहा है और आपको पूछा होगा, तो आपने गारंटी बोल दिया होगा भाई अभी Poco M2 Pro ही खरीद लो, this is currently best phone under 15,000 as a whole, value for money as a whole product. हाँ, और भी ऑप्शंस है, but I would say as a whole product best phone under 15,000, ये आप भी मानते होंगे। बट द मेन प्रॉब्लम अभी जो आएगा ना, और ये प्रॉब्लम आता ही रहता है जब भी नया फोन लॉन्च होता है, अवेलेबिलिटी का प्रॉब्लम रहता है। ये poco मुझे पता है, जब मैं सेकेंड वीक की थर्ड वीक खरीदने का मतलब ट्राई कर रहा था, हमेशा आउट ऑफ स्टॉक। क्यों? फ्लैश सेल, फ्लैश सेल में आओ, ट्वेल्व ओ क्लॉक आओ, रिफ्रेश करो, आउट ऑफ स्टॉक, बस यही चलता रहता है।
अच्छा, तो बीच में एक्चुअली कट हो गया था क्योंकि हमारा स्टोरेज स्पेस थोड़ा ख़त्म हो गया था, तो थोड़ा फाइल्स डिलीट ट्रांसफ़र करके फिर से वापस आ गया हूँ। तो जो मैं बोल रहा था, फ्लैश फ्लैश सेल में आउट ऑफ स्टॉक का प्रॉब्लम रहता है ये। तो ये फ़ोन ऑलमोस्ट मैंने वन मंथ बाद ख़रीदा था जब ओपन सेल में आ गया था, ठीक है। बट अभी अगर हम देखें Note 9 Pro and let's consider Note 9 Pro Max भी दो, जो जिसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है अभी, बट दोनों ही फ़ोन अभी भी फ्लैश सेल में ही चल रहे हैं, अभी भी ओपन सेल नहीं है। और मोस्टली ऐसे सेल्स अभी भी क्लोज, मतलब ऐसे फ्लैश सेल रहता है, स्टॉक का प्रॉब्लम रहता ही रहता है, क्योंकि हमें पता ही नहीं है कितना स्टॉक्स आ रहा है कितना नहीं आ रहा है। कम कम स्टॉक्स रखने से आउट ऑफ सेल तो हो ही जाएगा, तो किसी को पता नहीं चलेगा। तो आपसे मेरा एक क्वेश्चन है, अगर आप note 9 Pro खरीदने का ट्राई कर रहे थे इतने दिन से, तो क्या आपको मिल मिल गया है फ़ोन या अभी भी वो प्रॉब्लम चल रहा है आउट ऑफ स्टॉक का? मुझे कमेंट सेक्शन में बोलिए, क्योंकि मैं उतना चेक नहीं कर रहा हूँ मतलब वीकली कैसा है, तो आपसे पता चल जाएगा कि अभी सिचुएशन कैसा है। क्योंकि Poco M2 Pro का मुझे गारंटीड पता है फर्स्ट सेल होगा ना, इसको आउट ऑफ सेल बहुत ही जल्दी हो जाएगा, ज़्यादातर लोगों को नहीं मिलेगा क्योंकि ये फर्स्ट सेल है। दो तीन फर्स्ट मंथ का जितना भी सेल होगा ना, सभी इससे ही प्रॉब्लम रहेगा, मेजॉरिटी को मिलेगा ही नहीं। तो note 9 Pro अगर आप लोग अगर बोलते हैं कि इजीली मिले मिल, मिल रहा है अभी, तो फिर you will prefer Note 9 Pro, क्योंकि ऑप्शन नहीं है। Note 9 Pro भी खराब फोन तो नहीं है, हाँ थोड़ा चीज मिसिंग है, बट I can't say कि वो खराब फोन है, क्योंकि सब कुछ जो चाहिए रहता है सब कुछ है। हाँ, Poco X2 में थोड़ा कुछ एक्स्ट्रा है, बट उसके बिना भी चल जाएगा। तो वही बात है ना, अभी जस्ट अच्छा फोन होने से तो चलेगा नहीं, अवेलेबिलिटी भी रहना चाहिए। तो देखते हैं फर्स्ट सेल होगा तो पता चल जाएगा मोस्ट प्रोबेबली, क्योंकि poco भी अभी उतना बड़ा ब्रांड नहीं है, तो उनका लिमिटेड स्टॉक्स ही रहता है। लिमिटेड स्टॉक्स में ये आउट ऑफ स्टॉक का प्रॉब्लम रहता है। फ़ोन अच्छा है बट अवेलेबिलिटी का इशू के वजह से हमें दूसरा फ़ोन खरीदना पड़ेगा। जैसे आपको मैं बोलूँ, ये वाला फ़ोन जैसे मैंने बोला पहले मिल नहीं रहा था, उसके बाद मैंने ट्राई भी किया था note 9 Pro खरीदूंगा या खरीदूंगा नहीं, बट उन्होंने इतना टाइम लगा दिया फर्स्ट सेल करने में कि मैंने फाइनली थोड़ा सा प्राइस अपना बजट इंक्रीज करके ये खरीद लिया। तो वही होता है कि जो भी अवेलेबल रहता है, क्योंकि नेसेसिटी हो जाता है कि आप अगर आप खाली अपग्रेड कर रहे हैं और आपका करंट फ़ोन चल रहा है तो फिर आप वेट कर सकते हैं। बट सपोज आपका फ़ोन टूट गया है या काम नहीं कर रहा है तो आप कितने दिन वेट कर सकते हैं? नहीं वेट कर सकते ना। अनलिमिटेड एवरी वीक, वीकली एक एक बार आता है, कितने वीक्स you wait कर सकते हो? फ़ोन तो ज़रूरत होता है ना, तो फिर आपको दूसरा फ़ोन लेना ही पड़ता है। तो वही प्रॉब्लम रह जाता है ये फ्लैश सेल का। तो वही है, अगर आप मुझे पूछे दोनों फ़ोन में कौन सा बेटर है, फ्रैंकली सभी का ऑलमोस्ट आंसर एक ही रहेगा, Poco M2 Pro, क्योंकि अच्छा फ़ोन है बहुत। मतलब एक्चुअली बोलूँ ना, ये फ़ोन का प्रॉब्लम सबसे बड़ा हो गया है कि एक तो ब्रांड poco ने किया है, poco का हमारा मतलब थिंकिंग ही अलग है कि बहुत अच्छा फ़ोन्स देता है और डिफरेंट फ़ोन्स देता है, बट अभी ये रीब्रांड हो गया तो वो ब्रांड इमेज थोड़ा अलग हो गया है हमारा। फिर रीब्रांडिंग कर रहा है तो कुछ तो अलग दे दो, बट नहीं, एकदम ही ऑलमोस्ट सेम ही। एक्चुअली अगर आप मुझे पूछे ना, ये Poco M two, M two Pro as a company point of view थोड़ा कुछ फीचर्स था जो अभी इन्होंने इनोवेट कर दिया था, बट इतना भी ज़्यादा फीचर्स नहीं था कि एक नया मॉडल ला सके। तो क्या करें हम, फीचर्स हमारे पास है, हमको ऐड करना है, बट करंट मॉडल में ऐड करेंगे तो बहुत ही मतलब कुछ भी नहीं है, खाली एक चार्जिंग के लिए ऐड क्या करें या थोड़ा सा डिज़ाइन चेंज कर दे तो। तो क्या सोचे, poco में डाल देते हैं एक एक्स्ट्रा फ़ोन। एनीवेज poco का एक एक्स्ट्रा फ़ोन हो जाएगा और जिनको थोड़ा कुछ एक्स्ट्रा एक ऑप्शन भी एक्स्ट्रा हो जाएगा, तो नंबर ऑफ सेल भी increase, Poco as a brand भी ग्रोथ। और लोगों को उतना poco के बारे में पता नहीं है तो हो सकता है चाइनीज उतना सोचेंगे नहीं तो खरीद लेंगे, हो सकता है, ऐसे मैं नहीं बोल रहा हूँ होगा, बट हो सकता है। Redmi हमको सभी को अभी मेजॉरिटी लोगों को पता है Redmi क्या है, बट poco लोगों को पता नहीं रहता है। तो फ्लिपकार्ट में जाएंगे, खोलेंगे poco, सोचेंगे ठीक है poco poco ले लेंगे, चलो अच्छा सब कुछ ठीक ही लग रहा है, स्पेसिफिकेशंस अच्छा, प्राइस भी है, लेट्स बाय poco. तो वो भी एक स्ट्रैटेजी है। और एक चीज़ मैं एक्चुअली बोला नहीं था ये पिछले वीडियो में, Redmi Note 9 Pro किधर मिलता है? Amazon पे। ये कहाँ मिलेगा? फ्लिपकार्ट पे। तो फ्लिपकार्ट का अभी एक, एक चीज़ आप देखेंगे, देखे होंगे Redmi <laughs> मतलब Redmi का सॉरी, कि Note 9, Note 8 ऐसे चेंज होता रहता है, मतलब प्लेटफॉर्म्स, कभी फ्लिपकार्ट पे कभी Amazon पे, और दोनों ही मॉडल चलते रहते हैं। प्राइस उतना डिक्रीज नहीं होता है, बट दोनों ही मॉडल दोनों प्लेटफॉर्म में चलते रहते हैं। तो अभी जो लोग फ्लिपकार्ट पे आते हैं वो लोग अगर best phone खोज रहे हैं अंडर 15,000 तो उनके लिए ये परफेक्ट रहेगा। वेरास जो Amazon पे खोज रहे हैं उनके लिए वो बेटर रहेगा। तो प्लेटफॉर्म भी बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि लोग जो फ्लिपकार्ट के कस्टमर है वो लोग चाहते नहीं होंगे Amazon पे, फ्लिपकार्ट पे ही करते हैं, उनको प्रेफरेंस है फ्लिपकार्ट। जो Amazon पे वो प्रेफरेंस होते हैं Amazon पे। तो प्लेटफॉर्म भी अलग रखे हैं ताकि दोनों का ही सेल्स और लास्ट में दोनों का ही अच्छा रहे। तो वही है, अवेलेबिलिटी का मेन क्वेश्चन है जो आपसे पूछना चाहूँगा। note 9 Pro का कैसे चल रहा है अभी अवेलेबिलिटी, एम टू का देखेंगे फर्स्ट सेल में कैसे रहता है। मैं ट्राई करूँगा अगर टाइम, एक तो ये टाइमिंग का ऐसा रहता है ना, twelve o'clock most of the times मेरा वो टाइम मिस ही हो जाता है, नहीं तो 2-3 मिनट बाद आता हूँ या 2-3 मिनट आगे ही आ जाता हूँ। टाइमिंग की वजह से ही मिलता नहीं है बेसिकली, जो जब भी आया हूँ तभी भी नहीं मिला है, तो वो भी एक चीज़ है। पर देखते हैं कैसे रहता है इस बार। फ़ोन अच्छा है बट थोड़ा सा मतलब poco हम लोग कुछ सोच रहे थे तो ठीक है। हम एक्चुअली बोलूँ मैं ना, हम लोग सबको, हम लोग सब एक्सपेक्ट ही कर रहे थे ऐसा कुछ ही आएगा, बस आने के बाद थोड़ा सा हमें लग रहा है नहीं ऐसे क्यों हुआ भाई, क्योंकि हम लोग सभी को प्राइस भी पता चल गया था, स्पेसिफिकेशन भी ऑलमोस्ट सब कुछ ही पता चल गया था हमको कि ऐसे ही कुछ आएगा। बट स्टिल आप देखेंगे सभी लोग, हम लोग सब थोड़ा सा डिसअपॉइंट थे कि क्यों poco ने ऐसे क्यों किया, बट हमको पता ही तो ऐसे होने वाला है, बट स्टिल हमको दुख लग रहा है थोड़ा सा कि poco हम सोच रहे थे इतना बट आया उतना कुछ नहीं। बट एनीवेज ठीक है, फ़ोन अच्छा है, that is what matters at the end. Brand rebranding ये वो चलता रहता है। चलिए, इन्फॉर्मेटिव लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दीजिए, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए at the rate R C media house, Twitter पे at the rate R C media house और फेसबुक पे YouTuber Rishabh Chatterjee, W W W dot Facebook dot com slash the Rishabh Chatterjee. आज के लिए इतना ही, फिर से अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and stay safe.